नमस्कार दोस्तों, मैं आशुतोष आज आपके बीच फिर से आया हूं करतार कोचिंग की तरफ से। करतार कोचिंग सेंटर जो आपका Makhania Kuan में है, Patna Bihar. मैं Ashutosh Sir आपके लिए मैथ्स लेके आया हूं। मैथ्स जनरल कंपटीशन के लिए जो बैंक रेलवे एसएससी की तैयारी करवाएंगे। तो बैंक रेलवे एसएससी, इसके अलावा डिफेंस का सीडीएस का एग्जाम दो, सीपीएफ का एग्जाम दो, सीपीओ का एग्जाम दो, हर एग्जामिनेशन में, स्टेट के एग्जाम में आपका ये टॉपिक पूछा जाएगा। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं नंबर सिस्टम। नंबर सिस्टम में सबसे पहले जो बचपन में हम लोग वो चीज़ पढ़े हैं, जो बचपन में हम लोग पढ़ के आए हैं, उसी के बारे में हम लोग जानेंगे कि नंबर सिस्टम में क्या पढ़ना है, ठीक है। और ये जो सेशन चलने वाला है, ये जो टॉपिक चलने वाला है, इसका हर जगह यूज है सर, हर जगह यूज है, हर टॉपिक में इसका एक दो सवाल का यूज है। तो नंबर सिस्टम बहुत बड़ा सेक्शन है, बहुत बड़ा सेक्शन है और इसका यूज बहुत ज़्यादा है। तो इसको हम लोग ध्यान से पढ़ेंगे और स्टेप बाय स्टेप करके पढ़ेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं नंबर सिस्टम। तो देखिए आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा नंबर सिस्टम, संख्या पद्धति, हम लोग इसी के बारे में डिस्कस करेंगे आज। चलिए तो सबसे पहले नंबर सिस्टम में हमारा जो क्या क्या पढ़ेंगे इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। तो नंबर सिस्टम में सबसे पहले हम लोग नंबर्स के बारे में पढ़ेंगे। नंबर्स यानी कौन कौन से नंबर्स, नंबर्स का गेम, बात समझिए, जैसे natural number, natural number, even number, odd number, इन सब के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं नंबर्स, फिर टेस्ट ऑफ डिविजिबिलिटी, उसके बाद important points, type of question, number based question, option based question, option से आप पे आधारित प्रश्न, ऑप्शन से कैसे बनाएंगे, रिमाइंडर, शेषफल, यूनिट प्लेस, इकाई अंक, नंबर ऑफ जीरो फाइंड करना, number of divisor, sum of divisor, भाजकों की संख्या, भाजकों का योग, सम भाजकों की संख्या, विषम भाजकों की संख्या, ये सारी चीज को हम लोग डिस्कस करेंगे वन बाय वन करके। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे नंबर्स के बारे में। सबसे पहले नंबर सिस्टम हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। हम लोग को नेचुरल नंबर ही नहीं पता है किसे कहते हैं, तो हम लोग कहाँ से पढ़ पाएंगे। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं नेचुरल नंबर। तो नेचुरल नंबर का टॉपिक आपके सामने स्टार्ट हो रहा है। तो नेचुरल नंबर में नंबर्स, नंबर्स, नंबर्स संख्याएं। तो संख्याएं किसे कहते हैं? गिनती की सभी संख्याएं प्राकृतिक संख्या कहलाती है। गिनती की सभी संख्याएं प्राकृतिक संख्या कहलाती है, अर्थात वैसी संख्याएं जिससे वस्तुओं की गणना करते हैं, काउंटिंग करते हैं, उसको नेचुरल नंबर कहते हैं। गिनती की सभी संख्या प्राकृतिक संख्या कहलाती है, यानी वैसी संख्याएं जिसकी काउंटिंग करते हैं उसको कहते हैं नंबर्स। जैसे वन टू थ्री फोर, ये नेचुरल नंबर है, ठीक है। देखिए all the numbers that can be counted are called natural number. Natural number नाम से ही क्लियर है कि नेचुरल नंबर गिनती की संख्या, जैसे कि गिनती किससे गिनती करेंगे, गणना किससे करेंगे, काउंटिंग किससे करेंगे, one two three four five six seven eight nine and up to one से लेकर इंफिनिटी तक जाता है सर, वन से लेकर इंफिनिटी तक जाता है, इसी को हम लोग कहते हैं नेचुरल नंबर। इससे हम लोग क्या करते हैं, वस्तुओं की संख्या गिनते हैं, आदमियों की संख्या गिनते हैं, यानी जिससे काउंट करते हैं। नंबर सिस्टम क्या है, जिससे वस्तुओं की गणना करते हैं उसको कहते हैं प्राकृतिक संख्या। नेचुरल नंबर्स प्राकृतिक संख्या, यानी कि जो काउंटिंग की संख्या है उसको क्या कहते हैं, नेचुरल नंबर। तो चलिए दूसरा पॉइंट है, दूसरा पॉइंट हम लोग डिस्कस करेंगे होल नंबर। होल नंबर क्या होता है?
होल नंबर क्या होता है? होल नंबर के बारे में आप लोग समझ लीजिए कि नेचुरल नंबर का जो ग्रुप होता है, नेचुरल नंबर का जो सेट होता है, उसमें अगर ज़ीरो को इंक्लूड कर दिया जाए, जैसे नेचुरल नंबर के बारे में हम लोग डिस्कस किए थे वन टू थ्री फोर, ये सब क्या है? नेचुरल नंबर। और जैसे ही इसको ज़ीरो को भी इंक्लूड कर दिया जाए, नेचुरल नंबर के ग्रुप में ज़ीरो को भी इंक्लूड कर दिया जाए, तो इसको क्या कहते हैं? होल नंबर। क्या कहते हैं? पूर्ण संख्या, होल नंबर। होल नंबर क्या है? नेचुरल नंबर के ग्रुप में अगर ज़ीरो को इंक्लूड कर दिया जाए, ज़ीरो को शामिल कर दिया जाए, तो उसको कहते हैं क्या? होल नंबर, यानी कि प्राकृत संख्या, ये पूर्ण संख्या। चलिए, तो नेचुरल नंबर और होल नंबर तो पता चल गया। अब क्या है, तीसरा जो पॉइंट हम लोग पढ़ेंगे, देखिएगा, तीसरा जो है आपके सामने पूर्णांक आ गया। पूर्णांक क्या होता है? पूर्णांक में क्या होता है, अगर नेचुरल नंबर के समूह, ये होल नंबर के ग्रुप में, होल नंबर के ग्रुप में अगर अपोजिट नेचुरल नंबर, ये निगेटिव अगर नेचुरल नंबर डाल दिया जाए, अगर होल नंबर के ग्रुप में, होल नंबर का जो ग्रुप होता है उसमें निगेटिव नेचुरल नंबर भी इंक्लूड कर दिया जाए, उसको क्या कहते हैं? जिसमें पॉजिटिव, पॉजिटिव भी हो और निगेटिव भी हो, तो उसको क्या कहते हैं? पूर्णांक, यानी कि इंटीजर। इंटीजर किसे कहते हैं? इंटीजर किसे कहते हैं? अगर होल नंबर के ग्रुप में negative natural number, negative natural number भी इंक्लूड कर दिया जाए, इसको क्या कहते हैं? इसको क्या कहते हैं? इंटीजर। तो इसको कहते हैं, अगर ज़ीरो के बाद कहा जाए तो ये पॉजिटिव इंटीजर, ज़ीरो के पहले कहा जाए तो निगेटिव इंटीजर, और ये zero integer. Positive integer zero के बाद, ज़ीरो के पहले निगेटिव इंटीजर, और बीच वाला जो है ये बॉर्डर है ज़ीरो, ये सिर्फ शून्य इंटीजर है। क्लियर? तो इंटीजर जो होता है पॉजिटिव, निगेटिव और ज़ीरो, तीन इंटीजर होते हैं, पॉजिटिव, निगेटिव और ज़ीरो इंटीजर। तो ये कहां से आया? नेचुरल नंबर के ग्रुप में। नेचुरल नंबर के ग्रुप में अगर ज़ीरो को इंक्लूड कर दिया जाए तो होल नंबर हो गया, और होल नंबर के ग्रुप में निगेटिव नेचुरल नंबर भी डाल दिया जाए तो इसको क्या कहते हैं? इंटीजर, यानी कि पूर्णांक। चलिए, अब जो आता है चौथा, नेक्स्ट देखिएगा, इवन नंबर। इवन नंबर के बारे में हम लोग बचपन से जानते हैं, वैसी संख्याएं जो दो से कट जाए, वैसी संख्याएं, देखो लिखा हुआ होगा, दो से पूर्णतः विभाजित होने वाली संख्याएं सम संख्या कहलाती है। कोई भी नंबर जो दो से डिविजिबल हो, दो से डिविजिबल हो, जैसे फोर टू एट सिक्स, क्या ये दो से कटेगा? क्या ये दो से कट जाएगा? ठीक है, तो फोर टू सिक्स एट कोई भी नंबर जो दो से कट जाए, फोर भी कटेगा, टू से भी कटेगा, फोर एट भी कटेगा, सिक्स भी कटेगा, तो जितने भी नंबर्स हैं, जितने भी नंबर्स हैं जो दो से कंप्लीटली डिविजिबल हो, दो से कंप्लीटली डिविजिबल हो, उसको हम लोग क्या कहेंगे? इवन नंबर। इवन नंबर क्या है? जो दो से कंप्लीटली डिविजिबल हो। अगर जीरो की बात की जाए तो जीरो ना तो इवन है ना तो ऑड है, लेकिन अगर आपको इच्छा भी कर जाए तो जीरो को इवन नंबर में काउंट कर सकते हैं। अगर इच्छा कर जाए तो जीरो को इवन नंबर में काउंट कर देना है, लेकिन जीरो ना तो इवन है और ना तो ऑड है। जीरो क्या है? बॉर्डर। इवन नंबर किससे स्टार्ट होता है? टू से। इवन नंबर किससे स्टार्ट होता है? टू से। जो दो से पूरी तरह से क्या हो जाए? कट जाए। A number that can be completely divisible by two is called even number. Clear? तो चलिए <clears throat> नेक्स्ट जो है ऑड नंबर, वैसी संख्याएं जो दो से न कटे। देखो क्या लिखा हुआ है, ऑड नंबर क्या होता है? विषम संख्या। नाम से ही क्लियर है, ऑड नंबर यानी विषम संख्या। वैसी संख्याएं जो दो से पूरी तरह से न कटे उसको क्या कहते हैं? दो से पूरी तरह से न कटे उसको कहते हैं odd number. The number which is not divisible by two, the number which is not divisible by two, जो दो से ना कटे। कौन कौन दो से नहीं कटेगा? एक, तीन, पांच, सात, नौ, ये सब दो से नहीं कटेगा। क्या लिखा हुआ है देखो, a number which is not exactly divisible by two, जो दो से पूरी तरह से नहीं कटे उसको क्या कहते हैं? ऑड नंबर, विषम संख्या। क्लियर? तो अब जो है इवन नंबर और ऑड नंबर के बारे में पता चल रहा है कौन कौन है ऑड नंबर? एक, तीन, पांच, सात, और इवन नंबर कौन कौन है? दो, चार, छह, आठ। बात समझ में आया? तो इवन नंबर दो से नहीं कट जाता है और ऑड नंबर दो से नहीं कटता है। इवन नंबर दो से कट जाता है, ऑड नंबर दो से नहीं कटता है। अब आप बात करते हैं इवन नंबर और ऑड नंबर का जो मानेंगे, अगर पहला ना इवन नंबर एक्स है तो अगला एक इवन नंबर कौन होगा? एक्स प्लस टू। पहला ऑड नंबर एक्स है तो अगला कौन है? एक्स प्लस टू। अगर एक्स है एक इवन नंबर तो पहला इवन नंबर क्या होगा? एक्स माइनस टू, और पहला यहां एक्स माइनस टू, यहां क्या होगा? एक्स प्लस टू। बात समझिए, यानी कि ऑड नंबर और इवन नंबर कोई भी नंबर हो उनके बीच जो इंटरवल होता है वो कितने का होता है? दो का। अगर बड़ी संख्या एक्स छोटी संख्या एक्स है तो बड़ी संख्या एक्स प्लस टू, चाहे इवन हो चाहे ऑड। छोटी संख्या एक्स है तो बड़ी संख्या एक्स प्लस टू, बड़ी संख्या एक्स है तो छोटी संख्या एक्स माइनस टू। यानी इवन नंबर और ऑड नंबर के बीच जो डिफरेंस होता है वो ऑलवेज कितने का होता है? टू का। इवन नंबर ऑड नंबर के बीच डिफरेंस जो होता है वो ऑलवेज कितने का होता है? टू का। तो चलिए इवन नंबर ऑड नंबर भी चल गए। अब नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे अभाज्य संख्या, प्राइम नंबर। एक से बड़ी वह संख्या जो एक, एक या खुद को छोड़कर किसी और से नहीं कटता। मतलब समझिए कि वैसी संख्याएं, वैसी संख्या जो खुद से कटे और एक से कटे उसको प्राइम नंबर यानी रूढ़ संख्या यानी अभाज्य संख्या कहते हैं। अभाज्य संख्या क्या है? जिसके दो फैक्टर हो, जिसके कितने फैक्टर हो? दो। तो पहला अगर हम बात करें तो दो, क्योंकि दो के दो फैक्टर है, ये दो से भी कटेगा और एक से भी कटेगा। अगर तीन की बात करते हैं, तीन किससे कटेगा? तीन से भी कटेगा और एक से भी कटेगा, यानी खुद और एक से कटेगा। पांच चार की बात करते तो चार आपका नहीं होगा, बट पांच की बात करते हैं तो पांच पांच से भी कटेगा और एक से भी कटेगा। तो प्राइम नंबर क्या होता है? प्राइम नंबर क्या होता है? एक से बड़ी वह संख्या जो खुद से कटे और एक से कटे, इसके अलावा किसी और से नहीं कटे, यानी वैसी संख्या है, वैसी संख्या है जिसके दो फैक्टर हो। तो फर्स्ट प्राइम नंबर कौन है बताओ? टू।
फर्स्ट प्राइम नंबर जो इवन नंबर है कौन है? टू। फर्स्ट प्राइम नंबर जो ऑड नंबर है वो कौन है? थ्री। पहला प्राइम नंबर कौन है? दो। पहला प्राइम नंबर जो इवन नंबर है वो भी दो। पहला प्राइम नंबर जो ऑड नंबर है वो तीन। तो प्राइम नंबर कभी भी एक से स्टार्ट नहीं होता है। एक से बड़ी वह संख्या जो खुद से कटे और एक से कटे, यानी वैसी संख्या है जिसके कितने फैक्टर हो? दो। प्राइम नंबर यानी कि रूट संख्या या अभाज्य संख्या। एक और भी चीज इसके बारे में जान लीजिए, इसका नाम है रूट संख्या। देखो यहां लिखा हुआ होगा, है ना, रूट संख्या या अभाज्य संख्या। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे, तो नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे भाज्य संख्या। भाज्य संख्या या यौगिक संख्या, कंपोजिट नंबर। भाज्य संख्या या यौगिक संख्या, एक से बड़ी वह संख्या जो खुद से कटे, एक से कटे, इसके अलावा कम से कम एक और अन्य संख्या से भी कटे, यानी वैसी संख्या है जिसके दो से ज्यादा फैक्टर हो, वैसी संख्या है जैसे दो, जिसके दो से ज्यादा फैक्टर हो, जैसे चार, चार किससे किससे कटेगा बताओ? एक से, दो से, चार से। अगर छह की बात करते हैं किससे किससे कटेगा बताओ? एक से, दो से, तीन से, छह से, यानी जिसके दो से ज्यादा फैक्टर हो। आठ की बात करें किससे किससे कटेगा? एक से, दो से, चार से, आठ से। समझ रहे हैं बात? यानी वैसी संख्या है जिसके दो से ज्यादा फैक्टर। तो first prime number, first composite number कौन होगा? फोर। पहला कंपोजिट नंबर कौन होगा? फोर। पहला कंपोजिट नंबर जो इवन नंबर होगा फोर। पहला कंपोजिट नंबर जो ऑड नंबर होगा नाइन, क्योंकि नाइन किससे किससे कटेगा? एक से, तीन से, नाइन से। बात समझ में आ रहा है? जिसके दो से ज्यादा फैक्टर हो, एक तो एक, एक खुद, इसके अलावा कम से कम एक और नंबर और होना चाहिए। कंपोजिट नंबर किसे कहते हैं? एक से बड़ी वह संख्या जो खुद से कटे, एक से कटे, इसके अलावा कम से कम एक और अन्य संख्या से भी कटे, यानी जिसके दो से ज्यादा फैक्टर हो उसको कंपोजिट नंबर यानी यौगिक संख्या कहते हैं। कंपोजिट नंबर यानी कि यौगिक संख्या जिसके दो से ज्यादा फैक्टर हो। तो पहला यौगिक संख्या जो सम संख्या, पहला कंपोजिट नंबर कौन है? फोर, जो इवन नंबर है। ऐसे पहला कंपोजिट नंबर फोर, पहला कंपोजिट नंबर जो इवन नंबर है फोर, पहला कंपोजिट नंबर जो ऑड नंबर है वो नाइन। बात समझ में आई? तो चलिए नेक्स्ट हम लोग चलेंगे रेशनल नंबर के बारे में, शायद हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट। देखो नहीं, को प्राइम नंबर, को प्राइम नंबर क्या होता है? जब दो संख्याओं का एचसीएफ वन हो, जब दो संख्याओं का एचसीएफ क्या हो? वन, तो वैसी संख्याएं जिसका कॉमन फैक्टर एक के अलावा कोई और ना हो, एक के अलावा कोई और ना हो मतलब ऐसी संख्या जिसके कितने फैक्टर हो, वैसी संख्या जिनका एचसीएफ क्या हो? वन, तो उन्हें क्या कहते हैं? को प्राइम नंबर। जब दो संख्याओं का एचसीएफ वन हो, तो जैसे तीन और पांच की बात करते हैं, जैसे पहला देखो, पहला हम लोग बात करते हैं पांच और सात, पांच और सात की बात करते हैं, तो पांच क्या है, किससे कटेगा, पांच से और एक से। छह, सात को हम लोग क्या लिख सकते हैं, पांच को तो ये लिख सकते हैं, सात को क्या लिख सकते हैं, सात गुना एक। दोनों में कॉमन कौन है, वन। तो हम कह सकते हैं कि इसका एचसीएफ क्या है, वन। तो जब दो संख्याओं का एचसीएफ वन हो तो ऐसे नंबर कहलाते हैं को प्राइम नंबर। जब दो संख्या का एचसीएफ वन हो, जैसे चार और सात, चार और सात, चार को ब्रेक करेंगे, सात को ब्रेक करेंगे, तो इनका, इनको भी क्या कहेंगे, को प्राइम। जब दो संख्याओं का एचसीएफ वन हो तो उन्हें क्या कहते हैं, को प्राइम। अब जब दो प्राइम नंबर का एचसीएफ वन हो तो उसको कहते हैं ट्विंस को प्राइम। ट्विंस मतलब जुड़वा। किसी भी दो नंबर का एचसीएफ वन हो, किसी भी दो नंबर का एचसीएफ वन हो तो उसको क्या कहेंगे, को प्राइम। अब जब दोनों नंबर जिनका दोनों प्राइम नंबर हो और उनका एचसीएफ वन हो तो इनको क्या कहेंगे, ट्विंस को प्राइम। ट्विंस का मतलब क्या होता है, जुड़वा। क्लियर। तो नॉर्मल सा बात है कि को प्राइम क्या होता है, जब दो संख्याओं का एचसीएफ क्या हो, वन। जब दो संख्याओं का एचसीएफ वन हो और दो प्राइम नंबर का एचसीएफ वन हो तो उसको ट्विंस को प्राइम कहते हैं। लगातार प्राइम नंबर, दोनों क्या होना चाहिए, लगातार प्राइम नंबर। तो ये क्या हो गया, ट्विंस को प्राइम। ऐसे नॉर्मल को प्राइम क्या होता है कि जब दो संख्याओं का एचसीएफ क्या हो, वन। तो चलिए यहां तक तो आपको बात समझ में आई कि ट्विंस को प्राइम को प्राइम क्या होता है। क्लियर। तो को प्राइम का होता है, हमेशा याद रखिएगा, को प्राइम नंबर जो होगा तो उनका एचसीएफ क्या होगा, वन। ए बी का एचसीएफ क्या होगा, वन। और ए और बी का एलसीएम की बात करें, को प्राइम नंबर रहेगा, इनका एलसीएम क्या होगा, ए बी। कब, जब ए और बी क्या है, को प्राइम। तो एक बात समझो कि को प्राइम नंबर का एचसीएफ ऑलवेज वन होता है और को प्राइम नंबर का एलसीएम जो होता है उनका प्रोडक्ट होता है। को प्राइम नंबर का एलसीएम क्या होता है, एचसीएफ क्या होता है, ऑलवेज वन होता है, और को प्राइम नंबर का एलसीएम क्या होता है, उनका प्रोडक्ट होता है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की तरफ हम लोग मूव कर रहे हैं। नेक्स्ट पॉइंट आपकी स्क्रीन पे ये आया, देखिए रेशनल नंबर। रेशनल नंबर क्या कहते हैं, वैसी संख्याएं जो p by Q के फॉर्मेट में हो, p और q integer हो, q zero ना हो और सिंपलेस्ट रूप में हो, सिंपलेस्ट फॉर्मेट में हो। देखिए p by Q के फॉर्मेट में हो, q zero ना हो, p और q क्या होना चाहिए, इंटीजर होना चाहिए। P और q क्या होना चाहिए, इंटीजर होना चाहिए। नहीं, P और Q क्या होना चाहिए, इंटीजर होना चाहिए और सिंपलेस्ट फॉर्मेट में होना चाहिए। जैसे देखो फोर अपॉन एट, यह कहना गलत होगा, रियल में हमको कहना होगा वन रेशियो क्या, टू। देखिए P by Q के फॉर्मेट में है, P और Q दोनों इंटीजर है, Q zero नहीं है और P और Q में कॉमन क्या है, वन है। कॉमन क्या है, वन है। मतलब क्या है, सिंपलेस्ट फॉर्मेट में है। जैसे अगर पांच और पंद्रह, ये सिंपलेस्ट फॉर्मेट नहीं है, अभी और कटेगा। बात समझ में आया? तो ये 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 एग्जांपल दिया हो।
तो रेशनल नंबर क्या होता है? P बाई क्यू के फॉर्मेट में होना चाहिए, क्यू ज़ीरो नहीं होना चाहिए, पी क्यू इंटीजर होना चाहिए और सिंपलेस्ट फॉर्मेट में होना चाहिए, यानी दोनों का कॉमन क्या होना चाहिए? वन। तो रेशनल नंबर समझ में आया? तो आप पूछोगे सर इसको हम क्या कहेंगे? इसको तो सिर्फ फ्रैक्शन कहेंगे। इसको हम क्या कहेंगे? फ्रैक्शन। और काट के छोटा कर देंगे तो वो क्या होगा? Rational number. इसको सिंपली हम कहेंगे फ्रैक्शन है, लेकिन इसको फ्रैक्शन भी कहेंगे और रेशनल नंबर भी कहेंगे, यानी परिमेय संख्या भी कहेंगे। ये सिर्फ फ्रैक्शन है, सिर्फ भिन्न है, न्यूमरेटर बाय डिनोमिनेटर। ये फ्रैक्शन भी है और रेशनल नंबर भी है, क्योंकि इस कॉमन फैक्टर क्या है? वन। सिंपलेस्ट फॉर्मेट में। चलिए, तो रेशनल नंबर और फ्रैक्शन दोनों में डिफरेंस समझ में आया? रेशनल नंबर क्या? जो सिंपलेस्ट फॉर्मेट में है। फ्रैक्शन क्या? जो नॉर्मल रहे, उसको फ्रैक्शन भी कह सकते हैं रेशनल नंबर को। चलिए, तो नेक्स्ट पॉइंट आपके स्क्रीन पे आया इरेशनल नंबर। देखो इरेशनल नंबर यानी अपरिमेय, देखो नाम से क्लियर है, पी बाई क्यू के रूप में नहीं लिखा जाए वो क्या कहलाता है? क्यू बराबर जीरो ना हो तो उसको क्या कहते हैं? अपरिमेय। अपरिमेय जिसकी कोई सीमा ना हो, परिमेय अपरिमेय जिसकी कोई सीमा ना हो। तो जैसे रूट टू, रूट से नॉर्मल समझिए, जो भी रूट से बाहर नहीं निकलेगा, रूट से बाहर नहीं निकलेगा उसको क्या कहेंगे? इरेशनल। कोई भी नंबर जो रूट से बाहर नहीं निकले उसको क्या कहेंगे? इरेशनल। रूट से बाहर निकल पाएगा, लेकिन यही अगर रूट अंडर नाइन की बात करें तो बाहर निकल के क्या दे देगा? तीन। तो ये नहीं, जो रूट से बाहर नहीं निकले उसको क्या कहेंगे? इरेशनल। तो रेशनल और इरेशनल समझ में आया? रेशनल भी समझ में आ गया, इरेशनल भी समझ में आ गया। चलिए अब क्या है, यहां लिखा हुआ है देखो, ऐसी संख्या जो p by Q के फॉर्मेट में नहीं लिखा जा सके उस और q बराबर जीरो ना हो उसको क्या कहेंगे? अपरिमेय, यानी रूट से बाहर ये नहीं आ पाता। रेशनल और इरेशनल तो आप लोग समझ गए। चलिए नेक्स्ट जो है क्या है? रियल नंबर। तो group of rational number and irrational number is called real number. A group of rational number and irrational number is called real number. कहने का मतलब रियल नंबर वैसा नंबर है, रियल नंबर वैसा नंबर है जो जिसका रियल वैल्यू हो, जिसका रियल वैल्यू हो। तो रेशनल और इरेशनल दोनों को अगर इंक्लूड कर दिया जाए ना, रेशनल नंबर में, रियल नंबर में दो पैटर्न आता है, रेशनल और इरेशनल। रियल नंबर में दो आता है, रेशनल और इरेशनल। तो रेशनल पता है, इरेशनल पता है, अगर दोनों को एक जगह रख दो तो वो क्या कहलाएगा? रियल नंबर। बात समझ में आया? तो रियल नंबर जो है रेशनल भी है और इरेशनल भी। रियल नंबर रेशनल भी है और इरेशनल भी, यानी group of rational number and irrational number, यानी परिमेय और अपरिमेय संख्याओं के समुच्चय को हम लोग क्या कहते हैं? रियल नंबर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आता है देखो नेक्स्ट आपके पास एक काल्पनिक संख्या है, इमेजिनरी नंबर। देखिए रूट के अंदर तो कोई नंबर अगर ये आएगा तो ये तो रियल नंबर है। ये कौन सा नंबर है? रियल नंबर। और रियल में भी कौन सा? रियल में भी कौन सा बताओ? रियल में ये इरेशनल है, यानी अपरिमेय, यानी वास्तविक संख्या में, वास्तविक संख्या में अपरिमेय। रियल नंबर में ये रेस, आ, ये इरेशनल है क्योंकि रूट से बाहर नहीं निकलेगा। लेकिन अगर कोई नंबर, कोई इंटीजर अगर निगेटिव फॉर्मेट में आ जाए, अगर ये निगेटिव फॉर्मेट में आ जाए तो इसको कहेंगे हम लोग क्या? इमेजिनरी नंबर। देखो एक्स स्क्वायर प्लस वन बराबर अगर जीरो लेते हैं तो एक्स स्क्वायर बराबर माइनस वन, तो एक्स बराबर क्या होगा? रूट अंडर माइनस वन। इसको आई से डिनोट करते हैं, आयोटा होता है सर। ये क्या होता है? आयोटा, यानी कि इमेजिनरी नंबर। इमेजिनरी नंबर का मतलब क्या हो गया? ये रूट से बाहर निकलवे नहीं करेगा। अगर डी, डी क्या होता है? ग्रेटर देन जीरो होता है। डी का मतलब क्या होता है? B square minus four A C, तो ये रियल होता है। डी इक्वल टू जीरो होता है तब रियल होता है, but D less than zero होता है, ठीक है, तो ये क्या होता है? अवास्तविक, यानी ये इमेजिनरी हो जाता है। डी निगेटिव में आ जाए तब, डी ग्रेटर, डी का value B square minus four A C, quadratic equation पढ़े होंगे। अगर ये जीरो से बड़ा हो और बराबर हो तो रियल हो जाता है, और अगर डी अगर निगेटिव आ जाए, अगर जैसे ही रूट में चला जाए तो इसको क्या कहेंगे? इमेजिनरी नंबर, यानी कि वास्तविक संख्या। इसका वैल्यू आई से डिनोट किया जाता है, ठीक है। अब देखिए, अब एक और बचा हुआ है जिसको हम लोग कहते हैं कॉम्प्लेक्स नंबर। कॉम्प्लेक्स नंबर क्या है? नेक्स्ट आपका आएगा कॉम्प्लेक्स नंबर। देख भाई, कॉम्प्लेक्स नंबर नाम से ही क्लियर है, कॉम्प्लेक्स यानी मिश्रण, मिश्रण यानी मिक्स है। क्या क्या मिक्स है इसमें? दो पार्ट है, एक रियल नंबर और एक imaginary number. A group of real number और imaginary number is called irrational number, जहां आई का वैल्यू क्या है? रूट अंडर माइनस वन। ये क्या है? रियल नंबर, रियल नंबर यानी इंटीजर, और ये क्या है? इमेजिनरी नंबर। तो रियल नंबर और इमेजिनरी नंबर के ग्रुप को हम लोग क्या कहते हैं? सम्मिश्रण यानी कॉम्प्लेक्स नंबर। तो एक रफ आइडिया हम लोग देते हैं आपको, फिर से ध्यान दीजिए। गिनती की संख्या को क्या कहते हैं? प्राकृत संख्या, जिससे काउंटिंग करते हैं। प्राकृत संख्याओं के ग्रुप में अगर जीरो को इंक्लूड कर दिया जाए तो आपको कहते हैं होल नंबर। होल नंबर यानी पूर्ण संख्या। पूर्ण संख्याओं के समुच्चय में निगेटिव नेचुरल नंबर भी डाल दिया जाए, पूर्ण संख्याओं के समुच्चय में निगेटिव नेचुरल नंबर भी डाल दिया जाए तो उसको हम लोग कहते हैं निगेटिव नेचर तो पूर्णांक कहते हैं, इंटीजर कहते हैं, ठीक है। जो दो से कट जाए इवन नंबर, दो से न कटे ऑड नंबर। जो p by Q के फॉर्मेट में हो, q बराबर जीरो ना हो, p q integer हो और p और q का कॉमन फैक्टर वन हो, यानी कि सिंपलेस्ट फॉर्मेट में हो, उसको रैशनल नंबर यानी परिमेय संख्या। अपरिमेय संख्या किसे कहते हैं? जो रूट से बाहर नहीं निकल पाए। क्लियर। भाज्य संख्या कहते हैं किसे? यानी अभाज्य संख्या प्राइम नंबर। अभाज्य संख्या यानी प्राइम नंबर किसको कहते हैं? एक से बड़ी वह संख्या जो खुद से कटे और एक से कटे, यानी जिसके दो फैक्टर हो। कंपोजिट नंबर किसको कहते हैं? एक से बड़ी वह संख्या जो खुद से कटे, एक से कटे, इसके अलावा कम से कम एक और अन्य संख्या से भी कटे। भाज्य संख्या या यौगिक संख्या यानी कंपोजिट नंबर, यानी जिसके दो से ज्यादा फैक्टर हो, जिसके दो फैक्टर हो आपका प्राइम नंबर, जिसके दो से ज्यादा फैक्टर हो composite number. Imaginary number, real number तो समझ में आया। रियल नंबर क्या होता है? A group of rational number और irrational number is called imaginary number. ये रियल नंबर। इमेजिनरी नंबर क्या है? जो रूट के अंदर निगेटिव आ जाए, रूट के अंदर क्या आ जाए? निगेटिव आ जाए। और इंटीज अगर इमेजिनरी नंबर और रियल नंबर के ग्रुप को दोनों को मिला दिया जाए तो उसको क्या कहते हैं? कॉम्प्लेक्स नंबर। तो इतने सारे नंबर्स हैं, नंबर्स के बारे में पहले आइडिया होना चाहिए। एक एक बार रिकॉल करके आप लोग ध्यान देके इसको देख लेंगे कि क्या होता है, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे चलते हैं टेस्ट ऑफ डिविजिबिलिटी। अब इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे टेस्ट ऑफ डिविजिबिलिटी, यानी कटने का नियम, दो से कटने का नियम, तीन से कटने का नियम, चार से कटने का नियम, ये सारी बातों को हम बताएंगे। यहां समझिएगा, एक रफ आइडिया यहां पे हम आपको देंगे कि कैसे आप लोग समझेंगे। देखिए एक दो तीन चार पांच छह, इसके बारे में समझिए। कोई भी नंबर जिसका यूनिट प्लेस दो से कट जाए वो दो से कटेगा। देखो एक, एक ही बार में हम आपको समझा रहे हैं, जिसका यूनिट प्लेस दो से कट जाए दो से कटेगा। जिस नंबर का लास्ट का दो डिजिट चार से कट जाए वो चार से कटेगा। जिस नंबर का लास्ट का तीन डिजिट आठ से कट जाए वो आठ से कटेगा। जिसका यूनिट प्लेस दो से कट जाए दो से कटेगा। लास्ट का दो डिजिट चार से कट जाए वो चार से कटेगा। लास्ट का तीन डिजिट आठ से कट जाए वो आठ से कटेगा। तो बताइए अगर किसी नंबर की बात की जाए one two three four five six, इसको क्या पढ़ेंगे? एक लाख तेईस हजार चार सौ छप्पन। तो क्या ये दो से कटेगा? दो से कटना, दो से कटेगा, कट जाएगा। चार से कटेगा, कट जाएगा। आठ से कटेगा, कट जाएगा। क्यों? जिस नंबर का लास्ट का यूनिट प्लेस दो से कट जाए कटेगा। लास्ट का दो डिजिट यानी यूनिट और टेंस, इकाई और दहाई से बनी संख्या चार से कट जाए, चार से कटेगा। लास्ट का तीन डिजिट आठ से कटेगा, आठ पच्चीस चालीस, आठ से तो छप्पन, आठ से कट जाएगा। दो चार आठ समझ में आया? अब हम बात करते हैं तीन और नौ की, जिसके डिजिट का सम तीन से कट जाए। डिजिट का सम किससे कट जाए? तीन से। जोड़िए छह पांच ग्यारह ग्यारह चार पंद्रह पंद्रह तीन अठारह, दो बीस और एक इक्कीस। इनके डिजिट का सम तीन से कट रहा है तो तीन से कटेगा। अगर अंकों का योग नौ से कट जाए तो नौ से कटेगा। दो चार छह समझ में आया? लास्ट डिजिट दो से कटेगा, लास्ट का दो डिजिट चार से कटेगा, लास्ट का तीन डिजिट आठ से कटेगा। दो चार आठ समझ में आ गया। अंकों का योग तीन से कट जाए तीन से कटेगा, अंकों का योग चार से कट जाए चार से कटेगा। छह से कब कटेगा? छह को क्या कहते हैं? दो और तीन। जो दो से कटने का भी रूल फॉलो करे और तीन से भी कटने का रूल फॉलो करे, यानी जिसका यूनिट प्लेस दो से कट जाए और जिसके अंकों का योग भी तीन से कट जाए वो छह से कटेगा। छह को ब्रेक कीजिए, दो और तीन, जो दो से कटने का भी रूल फॉलो करे और तीन से भी कटने का रूल फॉलो करे वो छह से कटेगा। दो से कटने का मतलब यूनिट प्लेस कटना चाहिए, तीन से कटने का मतलब अंकों का योग कटना चाहिए, तो वो तीन से भी कटेगा। मतलब दो से कट जाए और तीन से कट जाए, इसका मतलब छह से कटेगा। बारह से कटने का नियम चार तिया बारह, जो चार से भी कटने का रूल फॉलो करे और आठ से भी कटने का, तीन से भी कटने का रूल फॉलो करे वो बारह से कटेगा। क्लियर? अब इसी तरह से बात की जाए, तीन समझ गए, छह समझ गए, चार दो आठ बारह समझ गए। अब पांच से समझो, जिसके यूनिट प्लेस पे जीरो या पांच रहे, जिसके यूनिट प्लेस पे क्या रहे, जीरो या पांच, वो पांच से कटेगा। जिसके यूनिट प्लेस पे दस रहे वो दस से कटेगा, यानी जीरो रहे। जिसके यूनिट प्लेस पर सिर्फ जीरो रहे वो दस से कटेगा। जिसके यूनिट प्लेस पर जीरो और पांच, जीरो या पांच दोनों में से कोई एक रहे वो पांच से कटेगा। तो क्या पांच से कटने का नियम और दस से कटने का नियम फॉलो किए? जिसका यूनिट प्लेस पे जीरो या पांच में से कुछ भी हो तो पांच से कटेगा, जो इसका यूनिट प्लेस पे पांच या ये सिर्फ जीरो हो तो दस से कटेगा। तो सर इस तरह से करके हम बहुत सारी संख्याओं के बारे में पढ़ेंगे। आपने क्या क्या अभी सीख लिया? दो सीखा, चार सीखा, आठ सीखा। यूनिट प्लेस कटना चाहिए, यूनिट टेंस कटना चाहिए, यूनिट टेंस हंड्रेड, तीनों यानी इकाई अंक कटना चाहिए, दहाई अंक कटना चाहिए, इकाई दहाई सैकड़ा कटना चाहिए। तीन और छह समझ में आया, तीन और नौ, अंकों का योग तीन से कटना चाहिए, अंकों का योग नौ से कटना चाहिए। पांच और दस समझ में आया, यूनिट प्लेस पे पांच होना चाहिए या जीरो होना चाहिए तो पांच से कटेगा, यूनिट प्लेस पर सिर्फ जीरो हो दस से कटेगा। समझ में आया बात? दो चार छह तीन नौ पांच आठ, छह से भी समझ में आ गया होगा, जो दो से भी कटने का रूल को फॉलो करे और तीन से भी कटने का रूल फॉलो करे। आठ भी समझ में आया, ग्यारह ये बारह भी समझ में आया होगा, बारह बारह जो दो से भी कटने का रूल, चार से भी कटने का रूल फॉलो करे और तीन से भी कटने का रूल फॉलो करे। नहीं, जिसके अंकों का लास्ट का दो डिजिट चार से कट जाए या जिसका तीन से कटने का नियम अंकों का योग तीन से कट जाए। बात समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? ग्यारह से कटने का नियम, कोई भी नंबर इनके ऑड प्लेस और इवन प्लेस का सम, यानी छह तीन, एक मिनट, छह चार दो, ऑड प्लेस और इवन प्लेस पे जो नंबर है ऑड प्लेस और इवन प्लेस का जो जोड़ है, या या तो या ज़ीरो आना चाहिए, या ग्यारह से कटने वाली कोई संख्या। ग्यारह से कटने का नियम है जिसके यूनिट प्लेस, इवन प्लेस और ऑड प्लेस के जो डिजिट का सम है, इवन प्लेस और ऑड प्लेस के डिजिट का जो सम है, उनका डिफरेंस या तो ज़ीरो होना चाहिए या ग्यारह से कटने वाली कोई संख्या। तो सर इस सारी बातों को हम आपको बताने जा रहे हैं वन बाय वन करके। सात से कटने का नियम बताए थे, कोई भी नंबर इसका यूनिट प्लेस का डबल करके बची हुई संख्या में से घटा लोगे, फिर यूनिट प्लेस का डबल करके बची हुई संख्या में से घटा लोगे, तो अगर सात या सात का मल्टीपल आ जाएगा, देखो कोई भी नंबर दिया रहा है, इसके यूनिट प्लेस का डबल करके बची हुई संख्या में से घटाओगे, यूनिट प्लेस का डबल कर बची हुई संख्या में से घटाओगे, तो ये सात से कटने का रूल फॉलो करेगा। तो सारे नियम आप लोग समझ गए, दो से, तीन से, चार से, पाँच से, आठ से, सब समझ गए। इसी बात को हम लोग वन बाय वन करके डिस्कस करेंगे, आप लोग देखते जाइए। देखो देखो पहला स्लाइड आपके सामने ये रहा, क्या कह रहा है बताओ। किसी भी संख्या का इकाई अंक के स्थान पर ज़ीरो हो या सम संख्या हो तो वह संख्या दो से विभाज्य होगी। कोई भी नंबर इसका यूनिट प्लेस पे या तो दो से कटने वाली कोई संख्या हो या ज़ीरो हो, है ना, तो किससे कट जाएगी? दो से। चलिए इसमें हम ज़्यादा दिमाग नहीं लगाएँगे, ये देखते जाइए केवल। चार तीन से कटने का नियम, हमने क्या कहा, किसी भी नंबर के डिजिट का सम, इनके डिजिट का सम एक लाख तेईस हजार चार सौ छप्पन जोड़िए, छह पांच ग्यारह चार पंद्रह तीन अठारह दो बीस एक इक्कीस, क्या अंकों का योग तीन से कट जाएगा? तो ये भी तीन से कटने का रूल फॉलो करेगा। जिसके डिजिट का सम तीन से कट जाए वो तीन से कटने का रूल फॉलो करेगा। बात समझ में आया? चलिए चार से कटने का नियम, अंतिम दो अंक ज़ीरो होना चाहिए, लास्ट दो डिजिट ज़ीरो होना चाहिए या चार से कटना चाहिए, तो चार से क्या हो जाएगा? कट जाएगा। कोई भी नंबर, इसका लास्ट का दो डिजिट क्या यह चार से कट रहा है कि नहीं कट रहा है? चार एकम चार और चार चौके सोलह, तो ये लास्ट का दो डिजिट अगर चार से कट रहा है तो ये नंबर चार से कटेगा। बात समझ में आ रहा? जिस नंबर का लास्ट का दो डिजिट चार से कट जाए तो चार से कटेगा, अभी जस्ट बताए थे। अब देखो क्या कर रहा है, देखो अगला क्वेश्चन आ गया, क्या कर रहा है, किसी संख्या का अंतिम अंक या तो ज़ीरो है या पांच हो, तो पांच से कट जाएगा।
यहां पर पांच है तो पांच से कट जाएगा, यहां पर जीरो है तो ये भी पांच से कट जाएगा। तो लास्ट डिजिट क्या होना चाहिए, या तो जीरो या पांच, देखो लिखा हुआ है। चलो पांच से कटने का नियम आप लोगों ने देख लिया। अब हम लोग बात करेंगे छह से कटने का नियम। देखो अब आपके सामने आ गया छह से कटने का नियम। क्या कह रहा है, इकाई अंक इवन नंबर होना चाहिए, यानी दो से कटने का रूल फॉलो करना चाहिए, और अंकों का योग तीन से कटना चाहिए, मतलब तीन से कटने का नियम फॉलो करना चाहिए। दोनों बात होना चाहिए। One two three four five six, बोल भाई, ये इसका यूनिट प्लेस दो से कट रहा है, दो से कटने का रूल फॉलो कर रहा है। अब इनके डिजिट का सम जो है, डिजिट का सम जो है ट्वेंटी वन, ये भी तीन से कट रहा है तो तीन से कटने का भी रूल फॉलो कर रहा है। यूनिट प्लेस दो से कट रहा है तो दो से कटने का रूल फॉलो कर रहा है। अंकों का योग तीन से कट रहा है तो तीन से कटने का रूल फॉलो कर रहा है। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? तो जो दो से भी कटने का रूल फॉलो करे, तीन से भी कटने का रूल फॉलो करे, वो स्वाभाविक है छह से क्या हो जाएगा, कट जाएगा। चलिए सात से कटने का नियम, सात से कटने का नियम है जब किसी संख्या का इकाई अंक का दुगना, अभी जस्ट बताए थे, कोई भी नंबर उठा लो, जैसे अभी इसी के बारे में बात करते हैं, इसके यूनिट प्लेस का डबल इसमें से घटाइए तो 12 हटाएंगे तो क्या हो जाएगा, लगभग आपका 50 सिक्स का डबल 12, 12 माइनस करो इसमें से, 12 माइनस करो, 68 माइनस 12, बोल भाई ये हो जाएगा 6 और ये हो जाएगा 5। क्या ये 7 से कट रहा है? तो 7 से कटेगा। 24 से 1 के बारे में भी देख लो, यूनिट प्लेस का डबल कर कर बची हुई संख्या में से घटा लो, फिर यूनिट प्लेस का डबल करके बची हुई संख्या में से घटा लो। तो कभी भी अगर इस तरह से काम करने पर 7 या 7 का मल्टीपल आ जाए तो यह नियम 7 से कटेगा। चलिए आपको केवल इसको रिकॉल करके एक एक करके देखते जाना है, ठीक है। अब 8 से कटने का नियम अभी जस्ट बताए थे कि किसी भी लास्ट का 3 डिजिट क्या होना चाहिए, जीरो, अंतिम 3 अंक क्या होना चाहिए, जीरो, या 8 से कटना चाहिए। तो 8 से कटना चाहिए लास्ट का 3 डिजिट, जैसे 1280 ही देखो ना, 8 से कटेगा लास्ट का 3 डिजिट, आठ तिया चौबीस, आठ पचे चालीस, कट रहा है। कोई भी नंबर इसका लास्ट का 3 डिजिट, क्या ये 8 से कटेगा? आठ पचे चालीस, आठ सते छप्पन, तो ये 8 से कटने का रूल फॉलो कर रहा है। समझ में आ रहा है बात? तो 8 से कटने का नियम भी आप लोग सीख लिए। अब इसी तरह से 9 से कटने का नियम हम बताए थे, जिनके डिजिट का सम 9 से कट जाए, आपको यही याद हो जाएगा सर, डिजिट का सम 9 से कट जाए One plus two plus three plus four plus five plus six, ये ट्वेंटी वन आ रहा है। क्या ये नौ से कटेगा? नहीं, तो ये नहीं होगा। अब ये नंबर की बात करो, five seven three three six three, बोल भाई, five plus seven plus three plus three plus six plus three, बोलो सात पांच बारह, बारह छह अठारह और नौ सत्ताईस, ये भी सात से कटने का रूल फॉलो कर रहा है, नौ से कटने का, यानी जिनके डिजिट का सम नौ से कट जाए वो नौ से कटेगा। अभी बताए थे ना, बस कुछ नहीं है, रिवीजन करते जाना, आपका काम होता चला जाएगा। चलिए तो नेक्स्ट है दस से कटने का नियम। बहुत आसान, हमने क्या लिखा कि वैसा नंबर जिसका इकाई अंक क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए या दस से वो क्या होना चाहिए, कटना चाहिए, तो संख्या दस से क्या हो जाएगी, कट जाएगी। बात समझ में आ रहा है? लेकिन जीरो या पांच होगा तो पांच से कटेगा, लेकिन ये दस से कटेगा। यहां जीरो फिक्स होना चाहिए कि वहां जीरो होना चाहिए, तो दस से कट जाएगा। चलिए नेक्स्ट आपके स्क्रीन पे ये क्वेश्चन रहा, ग्यारह से कटने का नियम तो हम बता चुके हैं। कोई भी नंबर जिसके इवेंट, देखो इकाई अंक से बाईं से दाईं जाने पर सम स्थान तथा विषम स्थान के अंकों का योग का अंतर या तो जीरो हो अथवा ग्यारह से कटने वाली संख्या तो ग्यारह से कट जाएगा, कोई भी नंबर। जैसे इसी की बात करते हैं, six three seven zero four three, इसका ऑड प्लेस जोड़ लो, इसका इवन प्लेस जोड़ लो, तो six plus seven plus four minus three plus zero plus three, तो छह चार दस सात सत्रह माइनस छह, सत्रह में से छह जाएगा, देख तो भाई ठीक है, यहां देखो तीन तीन छह सात छह तेरह, तेरह चार सत्रह, सत्रह में से छह जाएगा, सत्रह में से छह जाएगा तो आपका ग्यारह आ रहा है, आ रहा है। अगर ग्यारह आ रहा है, सत्रह में से छह जाएगा, यहां पर क्या क्या था, तीन जीरो और तीन, तो सत्रह में से छह जाएगा ग्यारह। तो हमने कहा कि अगर इवन प्लेस और ऑड प्लेस का जो नंबर है उनके डिजिट को जोड़ दीजिए, इवन प्लेस ऑड प्लेस के नंबर को डिजिट को जोड़ दीजिए और उनको सब्ट्रैक्ट कीजिए। इवन प्लेस और ऑड प्लेस सब्ट्रैक्ट करने के बाद या तो जीरो होना चाहिए, ग्यारह से कटने वाली कोई संख्या। आ रही है बात समझ में? तो ग्यारह तक हमने सीख लिया। अब अगला जो हम लोग चलने जा रहे हैं लास्ट जो है बारह से कटने का नियम। तो बारह से कटने का नियम नाम से ही हम बता चुके पहले भी। देखो जो संख्या बारह को ब्रेक करो, बारह को ब्रेक करो, जो चार का भी रूल फॉलो करे और तीन का भी रूल फॉलो करे, यानी जो संख्या चार से कट जाए चाहे तीन से कट जाए, तीन से कट जाए, तो चार से कटने का नियम क्या था कि जिस नंबर का लास्ट का दो डिजिट, अंतिम दो अंक अंतिम दो अंक किससे कटना चाहिए? चार से। या अंकों का योग किससे कटना चाहिए? तीन से। दो बातें, अंतिम दो अंक किससे कटना चाहिए? चार से। या अंकों का योग किससे कटना चाहिए? तीन से। यानी जो डिजिट चार के भी रूल फॉलो करे और तीन के भी रूल को फॉलो करे तो वो आठ से कट जाएगा। जैसे देखो, लास्ट का दो अंक 624 की ही चर्चा करते हैं। लास्ट का दो अंक, दो अंक कौन है? 24। क्या ये चार से कट रहा है? कट रहा है। क्या इसके अंकों का योग तीन से कट रहा है? ये भी तीन से कट रहा है। तो छह, चार से भी कटने का रूल फॉलो करे और तीन से भी कटने का रूल फॉलो करे, वो संख्या बारह से कट जाएगी। तो हमने अभी आज जो बताया वो बहुत ज्यादा कुछ नहीं था, केवल क्या था? Natural number, even number, odd number, whole number, prime number, composite number, co prime number, irrational number, rational number, यही सब चीजें था। तो इसको हम लोग को याद करना है, टेस्ट ऑफ डिविजिबिलिटी याद करना है, ये सब पता होना चाहिए। अब हम लोग बता रहे हैं कि प्रथम अभाज्य संख्या, ओ पहली अभाज्य संख्या एक होता है, खत्म हो गया कहानी। तो प्राइम नंबर जानने के लिए पहला प्राइम नंबर तो पता होना चाहिए ना, दो होता है, ठीक है। पांच अभाज्य संख्या का औसत, फर्स्ट फाइव प्राइम नंबर का एवरेज निकाला है, तो कहां से पता करोगे? जब पता रहेगा तब ना। तो सारे डिफिनीशंस को आपको देखना पड़ेगा और साथ में इसके साथ साथ जो कटने का नियम बताए हैं उसको भी फॉलो करना पड़ेगा, ये टेस्ट ऑफ डिविजिबिलिटी और नंबर्स, ठीक है। इसी तरह से धीरे धीरे हम लोग आगे पढ़ेंगे। अगला जो पढ़ेंगे सम पॉइंट्स याद करवाएंगे। तो ये सब याद करवाने वाली बात है, इसको हम लोग याद करेंगे तो धीरे धीरे होता चला जाएगा। तो अगला जो है, अब ध्यान दीजिए, Kartar Coaching Centre आपकी इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद करता है। मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद, इतने देर तक आप वीडियो पे बने रहे, इसको देखे, इसको समझे, जल्दी से रिजल्ट लीजिए और हमसे आके मिलिए कि हाँ सर मेरा रिजल्ट हो गया, क्योंकि हमारा अचीवमेंट यही है कि आपको रिजल्ट मिला। Thank you very much. हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे आगे सम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के साथ, लेकिन उम्मीद करते हैं कि इसके पहले आप लोग ये जो पॉइंट्स बताए हैं इसको आप लोग रिमेंबर करके आएंगे। चलिए next class, thank you very much.